और विपक्ष तो है ही यहाँ नहीं, क्योंकि जितने लोग लगे हुए हैं, वो सब तीन तीन बार मेरे से जमानत जब्त करा चुके हैं। अभी जो मेरे विरोध में खड़े हैं, उनकी जमानत नहीं बचेगी वार्ड इकसठ में। कहता था, पढ़े हुए लिखोगे हो गए नवाब, अब खेलोगे कूदोगे हो गए खराब। लेकिन आज उलट गई है दुनिया। आज खेलना जितना ज़्यादा ज़रूरी पढ़ना भी है, उतना ही ज़्यादा खेलना भी। कहते गाय हमारी माता है, हमें कुछ नहीं आता। सच को कोई झुठला नहीं सकता है। परेशान करने का प्रयास सच को होता है, पराजित करने का नहीं हो सकता। नहा धोआ के छः बजे मैं रोज़ खाना खा लेता हूँ। लोगों को थोड़ा आश्चर्य लगेगा, लेकिन मैं खाना खा लेता हूँ। अरे मैं ही नहीं, मेरे परिवार के जितने मेरे, मैं चार भाई हूँ, चारों भाई छः बजे ही हम लोग खाना खाते।
बज गया बिगुल, किसका बजेगा डंका और किसकी होगी मार। सत्ता के सबसे बड़े रण क्षेत्र का हाल, चुनावी दंगल की सबसे बड़ी कवरेज।
नमस्कार, स्वागत है शौर्य भारत पर और मैं हूँ आपके साथ अमित खत्री। नगर निगम चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। 28 दिसंबर को पटना नगर निगम में वोटिंग है। अब ऐसे में दिन काफी कम बचे, उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। तमाम प्रत्याशी जनता के बीच जा रहे हैं अपने अपने किए कामों को लेकर, किए वादों को लेकर। इसी बीच अभी हम आप पहुंचे वार्ड नंबर इकसठ में। यहाँ के पिछले कई वर्षों से या यूँ कह लें 2002 से यहाँ का नेतृत्व कर रहे हैं रूपनारायण मेहता। 2017 में यहाँ के प्रतिनिधि बने और उषा देवी यहाँ की वार्ड पार्षद बनी। तब वार्ड इकसठ को कैसे विकास किया है, सबका साथ हमारा प्रयास और वार्ड इकसठ का होगा विकास, इसी नारों के साथ वो जनता के बीच जाते हैं। आइए हम खुद उनसे बात करते हैं। सर, इस बार फिर से एक बार चुनाव है, जनता के बीच आप जा रहे हैं, चूंकि काम आपने पिछले कई वर्षों से किया है, वार्ड को देखा है आपने, काफ़ी करीब से देखा है, क्या लगता है क्या समस्या थी और उस समस्या को कैसे आपने पूरा करने का काम किया?
देखिए, नगर निगम का मूलतः तीन काम महत्वपूर्ण है। लोगों को बेहतर सफाई व्यवस्था मिले, लोगों को पानी की समस्या है उससे निजात मिले, और एक मूलतः पोल लाइट की बहुत बड़ी समस्या हुआ करती थी। बात छोटी है लेकिन बात बहुत बड़ी है। क्योंकि सफाई के बारे में मैंने कहा तो निरंतर 2002 से हमें जब से यहाँ के जनता ने हमें कार्य करने का मौका दिया है, तब से ही मैं लगातार लगा रहा हूँ और बेहतर सफाई सफाई व्यवस्था बना रहे इसके लिए मैंने हमेशा प्रयास किया है। सफाई व्यवस्था की बात जहाँ तक है तो हम सुबह उठकर ही उसका निरीक्षण करते हैं। छः बजे मेरा काम है कि सुबह निकल जाएं और पूरब से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण की ओर चारों पट्टी एक बार घूम कर देख लें कि कहाँ कहाँ क्या समस्याएं हैं। उन पर भी वार्तालाप होती है कि भाई सफाई यहाँ नहीं है, वहाँ नहीं है, तो उस पर भी लगातार सफाई निरीक्षक को और उनके सुपरवाइजर को निर्देश देते रहते हैं, जिससे सफाई व्यवस्था बनी रहती है। तो पानी की समस्याएं लगातार यहाँ यहाँ के लोगों को जूझना पड़ता था और सब कुआं के पानी पीते थे, जिससे मूलतः लोगों को काफ़ी जॉन्डिस का शिकायत लगा रहता था। तीन बोरिंग थे इस क्षेत्र में, एक रानीपुर में थे जो बाहरी में थे, और एक मेहंदीगंज और एक मुर्तुलीगंज में। और ये तीन बोरिंग से लगा लोगों को पानी मिलता था, लेकिन जहाँ जहाँ ऊंचा जगह है वहाँ चढ़ नहीं पाता था। इस ओर हम मैंने अपना ध्यान आकृष्ट करते हुए लोगों को पानी का निजात दिलाने का एक अभियान चलाया मैंने। 2002 में से 2007 में आप जानते होंगे कि हमें पूरा पाँच बरस में पाँच लाख रुपया ही मिला था। उसी में कुछ चापाकल हमने गड़वाया था कि लोग पानी से निजात मिले, कम से कम शुद्ध पानी पिए मैंने। लेकिन लगातार चापाकल खराब हुआ हो जाया करते थे और जिसके कारण लोगों को जब मैं बनवाने बनवाने जाऊं निगम से तो बनता नहीं था, तो अपने पॉकेट से ही लगातार वो दो हज़ार रुपया मजदूर जो बनाने वाला है और सामान वामान लग जाता था। क्या क्या निराकरण हो सकता है? तो मैंने उसमें एक एचपी का पंप समरसेबुल बोरिंग उसमें डाल दिया और डाल कर उसका प्रयोग मैंने जब किया तो उसका परिणाम पॉजिटिव आया और पानी लोगों को मिलने लगा लगातार। तो मैंने ये कार्य शुरू तो ज़रूर किया, लेकिन बाद में जब नगर निगम में लगातार हमें प्रतिनिधि बनने का मौका मिला तो इसको मैंने योजना में शामिल कराया, नगर निगम की योजना में, कि सब जगह समरसेबुल बोरिंग गाड़ कर और एक टंकी रख के पाइपलाइन दौड़ाकर पचास घर, साठ घर, सत्तर घर के लोगों को लगा पानी मिले। बोरिंग जो मेहंदीगंज के नाम से बोरिंग था, तो चूँकि बोरिंग चल रहा था, मैंने दीपनगर की बहुत बड़ी आबादी जो अमरपुर, पैजावा, दीपनगर, अखिलेश नगर, दलदलीगंज, महेशपुर, काटके पुल, ये सब एरिया में जो पानी नहीं मिलता था तो वहाँ बोरिंग करवाया, जिससे उस क्षेत्र के पानी की सुविधा लोगों को उपलब्ध हो पाई। ऐसा ही रानीपुर के बोरिंग जो खराब के स्थिति में थे, वहाँ भी एक मैंने बोरिंग सौ एच पी का बनवाया और उस, लेकिन यह शायद काफ़ी नहीं था। तो मैं जब उप महापौर था तो एक योजना मैंने करवाया था, जो एक वार्ड नंबर चौवन के लिए योजना बनी थी, एक वार्ड संतावन का और एक वार्ड तिरसठ का। आप जानते हैं कि मेरा वार्ड वार्ड तिरसठ वार्ड इकसठ से सटा हुआ है और रानीपुर रसुलपुर के एरिया लोग पानी से काफ़ी परेशान थे, पानी लोगों को नहीं मिलता था। तो मैंने वहाँ वार्ड तिरसठ में एक हरनाहा टोला में बोरिंग लगवाया। पहले बेगमपुर नाला पर से पानी आता था तो दिक्कत भी होती थी, तो हरनाहा टोला में मैंने जब बोरिंग लगाया तो रानीपुर के समस्या का समाधान हुआ। एक और प्रयास किया कि जहाँ जहाँ पंचायत है वहाँ मैं समरसेबुल बोरिंग गाड़ूंगा। कार्य जब होते थे, उनके शादी ब्याह या मरनी का कार्य होते थे, तो हम ग्यारह बजे बारह बजे रात को फ़ोन करते थे कि भैया जे पानी चला दीजिए, पानी खत्म हो गया। अब रात के हमको प्रयास करके अपने कार्यकर्ताओं को कहना पड़ता था कि जाके बोरिंग चलवाओ। तो सब पंचायत में मैंने समरसेबुल बोरिंग गाड़ने का प्रयास किया और उसमें सफल भी रहा। तो ऐसे करके पानी की समस्या का समाधान। लेकिन सत्रह से बाईस के श्रीमती उषा देवी जी इस वार्ड के पार्षद बनी।
तो उनके प्रयास से महापौर श्रीमती सीता साहू जी के प्रयास से और इस क्षेत्र के विधायक माननीय नंदकिशोर यादव जी हैं, उनके प्रयास से मैंने इस वार्ड में लगातार नए बोरिंग का लगाने का कार्य शुरू किया, जिसमें मैं सफल भी रहा। और जो मुर्तुलीगंज उदरमापुर उसके रिप्लेसमेंट के जगह पर उस एक बोरिंग का जो मैला खंदा पार्क है, महात्मा ज्योतिराव फूले पार्क, उसमें मैंने एक सौ एच का बोरिंग लगाया। और जो आबादी काट के पुल थी, मनसाराम के खाड़ा लोहा का पुल, इस समय जो पानी कम जा रहे थे उसको लगाने से एक बोरिंग आओ मैंने चालू करा लिया। इसके बाद भी इसके एक्स्ट्रा में भी एक रानीपुर काली स्थान जो अब दो चार दिन में बोरिंग से पानी गिरने लगेगा, और एक मेहंदीगंज ठाकुरबाड़ी में जो मेहंदीगंज की बहुत बड़ी आबादी जो चूँकि विकासशील वार्ड है, मौर्या कॉलोनी, साहू टोला, बिरुआचक, न्यू बिरुआचक, माल, बगीचा, ये सब क्षेत्र में पानी नहीं जाते, तो मैंने एक और बोरिंग सौ एच पी का लगवाया, उसका भी काम लगा हुआ है। एक महीना में कम से कम लोगों को शुद्ध पानी मुहैया हो जाएगा। तो पानी से इस तरह के समस्याओं से समाधान मैंने किया। एक बात और मैं कहना चाह, लाइट की जो समस्या थी, सीता साहू जी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, यहाँ के महापौर जो, उन्होंने पूरे पटना में केंद्र सरकार की जो योजना है लाइट की, घर घर लाइट लगाने का हर पोल में एलईडी लाइट, उसको बहुत बड़ी मात्रा में पूरे पटना में लगाने का प्रयास किया। उसमें मैं भी सहभागी बना और हजारों लाइट अपने क्षेत्र के लोगों के लिए पोल लाइट की व्यवस्था की। मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, बच्चा अगर पढ़ेगा नहीं तो देश बढ़ेगा नहीं, बच्चा पढ़ेगा नहीं राज्य बढ़ेगा नहीं, बच्चा पढ़ेगा नहीं जो ग्राम जिस क्षेत्र में हम रहते हैं वहाँ के विकास नहीं हो सकता है। अगर किसी चीज़ पर विजय पाना है तो शिक्षा सबसे ज़रूरी चीज़ है। मैंने शिक्षा के लिए लगातार बिहार सरकार के मंत्री थे, शिक्षा मंत्री, उनसे मिलकर, और मैं ये एकलौता वार्ड है जहाँ आठ स्कूल है, प्राथमिक विद्यालय और मध्य विद्यालय, आठ स्कूल को बिल्डिंग बनाने का मैंने काम किया। लाइट और बिजली की भी व्यवस्था, पंखा की व्यवस्था मैंने किया, जिससे जो बच्चे को ये होता है कि सरकारी स्कूल है ये नहीं लगे। और स्मार्ट क्लास भी मैंने बनवाया है।
सड़कों का जो सड़कों का जो जाल है वो किस तरह से है वार्ड में? जो कि पक्के नल जल योजना के बारे में आपने बता दिया, पर लेकिन कच्ची जो सड़कें हैं उनका क्या स्थिति है?
देखिए, शायद 2017 से 2022 पटना के लिए और पटना नगर निगम के लिए स्वर्ण अक्षरों में लिखने वाला है समय। इसलिए मैं कह रहा हूँ, मेरा वार्ड विकासशील वार्ड है, विकसित के साथ साथ नई नई कॉलोनियाँ लगातार बन रहे हैं। तो जो पुराने जगह पर हैं, एक भी आप बता दीजिएगा, घूम लीजिएगा बाढ़ में, एक भी गली, एक भी नली, एक भी रोड कच्ची नहीं है, मैंने पूर्ण कर लिया। और जहाँ विकसित हो गए हैं कॉलोनियाँ, वहाँ का भी मैंने बना दिया। उदाहरण के तौर पर आप जब दीप आप जब दीपनगर जाएंगे, अखिलेश नगर जाएंगे, थी मौर्या कॉलोनी जाएंगे, बिरुआचक न्यू बिरुआचक जाएंगे, अभी गुरु गोविंद सिंह पथ के तरफ रानीपुर को एक जोड़ने का मैंने प्रयास किया है, रानीपुर से वहाँ जाएंगे तो पूरा मैंने बना दिया है कच्ची नली गली योजना का मैंने। और साढ़े तेरह करोड़ रुपया एक बार के लिए आप सोच लीजिए। मैंने दो पहले में जिक्र किया था कि पाँच वर्ष में मुझे पाँच पाँच लाख रुपया मिले थे और एक वर्ष में साढ़े तेरह करोड़ रुपया, ये बहुत बड़ा मतलब जादू है। और ये सब जादू पटना नगर निगम के कुशल नेतृत्व के कारण हुआ। श्रीमती सीता साहू जी महापौर थी और निश्चित रूप से हमने उनको चुना था, मैंने बनाया था, तो कहीं ना कहीं हमारा अधिकार जो था उसका पूरा हमने सदुपयोग किया है। उन्होंने पैसा जितना मैंने कहा कि इस क्षेत्र में बनाना, इस क्षेत्र में सभी बना दिया था। पढ़ोगे लिखोगे हो गए नवाब, खेलोगे कूदोगे हो गए खराब। लेकिन आज उलट गई है दुनिया। आज खेलना जितना ज़्यादा जरूरी पढ़ना भी है, उतना ही ज़्यादा खेलना भी है। तो इसके लिए मैंने यहाँ के बच्चों के विकास के लिए, यहाँ माताएं बहनें स्वस्थ रहें, इसके लिए मैंने प्रयास किया। एक आप जब जाएंगे महात्मा ज्योतिराव फूले पार्क का नाम आप सुने होंगे, एक सुंदर सा पार्क मैंने खेल के बढ़ावा देने के लिए बहुत बड़ी मैदान जो महात्मा ज्योतिराव फूले पार्क के बगल में ही है, उसको मैंने बनाने का काम किया। उस क्षेत्र के रोड नहीं थे, रोड बना दिया, नाला नहीं थे, नाला नहीं, सीवर लाइन था, सीवर लाइन बना दिया, पानी पाइप लाइन नहीं था, पानी का पाइप लाइन मैंने विस्तार करवा दिया। तो ये सब कार्य करके और उस क्षेत्र में एक सुंदर मैदान मैंने बनाया, जहाँ अगर लोग जमा हों तो दस हजार लोग भी वहाँ अगर जमा हो जाएंगे तो लोग को कोई कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन उसके साथ साथ एक और काम कराया, जगह जगह मैंने शौचालय का निर्माण भी कराया। क्योंकि पार्क वहाँ है और महिलाएं आती है तो उनका इज्जत का ख्याल रखना पड़ेगा हमें, तो उसके लिए मैंने भी वहाँ एक सुंदर डिलक्स शौचालय का निर्माण मैंने कराया। गरीब तबका के लोग यहाँ रहते हैं, उनके लिए मैंने हमेशा सोचा है कि एक बहुत बड़ा हॉल अगर बना देंगे योजना के तहत तो निश्चित रूप से लोगों को इतना जो लाखों खर्च करने पड़ते हैं वो नहीं करने पड़ेंगे। तो हर गांव में मैंने सामुदायिक भवन बनवाने का प्रयास किया है। अभी इस वित्तीय वर्ष में मैंने बिरुआचक जो हरजन टोला है वहाँ मैंने बनाया, इस बिरुआचक जो मल्लाह टोली है वहाँ मैंने बनाया, बिरुआचक जो धानुक टोली है वहाँ मैंने बनाया, माल बस्ती है वहाँ मैंने सामुदायिक भवन बनाया, दलदली खंदा जो है वहाँ मैंने सामुदायिक भवन बनवाने का काम किया। इसके अलावे माननीय नंद किशोर यादव जी के प्रयास से भी बहुत से सामुदायिक भवन बने।
तो इस तरह से लोगों को समस्याओं का निराकरण करने का प्रयास मैंने किया है।
पे पानी पे क्या काम किया, रोड पे क्या काम किया, स्वास्थ्य पे क्या काम किया। लेकिन इधर आप जन सुनवाई भी आप करते हैं। ऐसा देखने को मिला है कि आप बाढ़ में सुबह सुबह एक जन सुनवाई की लगाते हैं, तमाम लोगों की जो समस्याएँ हैं, चाहे वो घर की समस्या हो या फिर बाढ़ की समस्या हो, वो आप तक रखते हैं और उन्हें आप दूर करने का काम करते हैं। ये कैसे होता था, कैसे समय निकालते हैं, इस तरह का कैसे काम कर पाते हैं?
इस काम करने के लिए लोगों को अपने दिनचर्या में बदलाव लाना होगा। मैं सुबह पाँच बजे उठता हूँ, नहा धोआ के छः बजे मैं रोज़ खाना खा लेता हूँ। लोगों को थोड़ा आश्चर्य लगेगा, लेकिन मैं खाना खा लेता हूँ। अरे मैं ही नहीं, मेरे परिवार के जितने मेरे, मैं चार भाई हूँ, चारों भाई छः बजे ही हम लोग खाना खाते हैं। उसके बाद छः बजे गाड़ी निकाल कर और पूरे बाढ़ का भ्रमण कर लेते हैं। सात बजे आके हम ऑफिस में बैठ जाते हैं। सभी को मालूम है कि सात से ग्यारह लगातार श्रीमती उषा देवी जी और रूपनारायण मेहता जी बैठते हैं। काम तो कम बेसी होगा, सब काम मैं नहीं कर सकता हूँ, लेकिन बढ़िया से बात कर सकता हूँ, उनका जो दुख है उसमें शामिल हो सकता हूँ। निश्चित रूप से इसका अनुसरण करेंगे तो आपको लगातार जीत मिलेगी।
स्वास्थ्य बहुत ज़रूरी है, तो स्वास्थ्य के क्षेत्र में वार्ड इकसठ कहाँ पे है?
माननीय नंद किशोर यादव जी जब स्वास्थ्य मंत्री थे तो उनके प्रयास से हमने आग्रह किया था, चूँकि उनका कृपा हम पर बना रहता है, तो एक यहाँ रामदेव महतो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना हम लोगों ने करवाई है और लोगों को लगातार वहाँ से स्वास्थ्य की सुविधा मिलती है। ये तो इंसानियत की बात हो गई, मनुष्य का बात हो गया। मैंने जानवर की ओर भी प्रयास किया है और अभी इस क्षेत्र में एक जानवर का भी हॉस्पिटल है। चूँकि बच्चा में हम लोग कहते थे गाय हमारी माता है, हमें कुछ नहीं आता है, सब जानवर को रक्षा करना भी हम लोग का काम। एक दो कट्ठे का एक प्लॉट हमने सरकारी जो ज़मीन था सरकार को बताया है, वहाँ का रिपोर्ट उपोर्ट हो गया है। लेकिन जो हॉस्पिटल है इस क्षेत्र में जानवर के लिए गुलजारबाग गुमटी के पास है, उसको मैंने शिफ्ट कराने का बिरुआ चक गांव में जगह है, वहाँ मैंने शिफ्ट कराने का काम किया है और जल्दी ही उसमें काम लगने वाला है। तो उससे बिरुआ चक और मेहंदीगंज और इस वार्ड इकसठ जो मुर्तुलीगंज रानीपुर सब है उसको तो सुविधा मिलेगी। हमारे सटे वार्ड छप्पन है, वार्ड अंठावन है, वार्ड तिरसठ है, वार्ड बासठ है, सभी को इसका सुविधा मिलेगा। तो समझिए कि मनुष्य के साथ साथ जानवर की व्यवस्था अच्छा कैसा हो, उनको इलाज कैसे मिले, क्योंकि यहाँ के जो भी पशुपालक हैं गरीब तबके के लोग हैं, खेती और जानवर पालना उनका पेशा है। तो इस क्षेत्र में अगर जानवर का हॉस्पिटल स्थापित हो जाता है हम लोग का काम क्या है? स्थापित करना। अगर स्थापित हो जाता है तो ये बहुत बड़ा इस क्षेत्र के लिए लाभकारी होगा।
अगर जीत कर जाते हैं तो फिर क्या-क्या समस्याएं हैं जो उनको पूरा करने का पहली प्राथमिकता होगी, पहला आधार होगा आपका?
देखिए, इस लोगों का समस्या अनंत है, जैसे इच्छा अनंत होता है जैसे समस्या भी अनंत है। तो एक और पार्क बनाने की इच्छा हमें है जो दीपनगर के एरिया में होगा, जो छठ घाट है वो मेरे क्षेत्र में नहीं है। और तो एक महात्मा ज्योतिराव फूले पार्क के पास भी छः सौ फीट लंबा घाट और एक मेहंदीगंज जो ठाकुरबाड़ी रोड है वहाँ भी एक तालाब बनाने का हम लोगों ने योजना बनाई है। काम भी आगे बढ़ गया है। हमें लगता है कि आगे आने वाला दिन में जब हम लोग जीतेंगे तो उस काम का भी निराकरण करेंगे। चूँकि लोग भक्ति भाव में डूबे रहते हैं, गंगा जी जाने में बहुत लोगों को असुविधा होती है, तो एक सुंदर सा तालाब का निर्माण, दो तालाब का निर्माण कराएं। एक रानीपुर क्षेत्र में भी बड़ा सामुदायिक भवन बनवाएं। मैं ज़मीन को, सरकारी ज़मीन का मैंने चिन्हित किया है कि वहाँ है, सरकार से परमिशन लेना पड़ेगा। उसके बाद वहाँ भी एक बड़ा सामुदायिक भवन बनाएंगे कि रानीपुर के लोगों के लिए उस सुविधा उपलब्ध हो पाए।
पर लेकिन विपक्ष का आरोप रहता है हमेशा कि वार्ड इकसठ आज भी पीछे है, वार्ड इकसठ में ना गली बनाई गई है, ना नल जल योजना के तहत पानी दी गई है, तो क्या कहेंगे इस पर?
सच को कोई झुठला नहीं सकता है। परेशान करने का प्रयास सच को होता है, पराजित करने का नहीं हो सकता। हमने काम किया है और विपक्ष तो है ही यहाँ नहीं, क्योंकि जितने लोग लगे हुए हैं वो सब तीन तीन बार मेरे से जमानत जब्त करा चुके हैं। अभी जो मेरे विरोध में खड़े हैं उनकी जमानत नहीं बचेगी वार्ड इकसठ में।
सर 2012 में आप डिप्टी मेयर भी रहे, उसके बाद इस बार अब 2022 में फिर तो जब चुनाव होने को, अब डिप्टी मेयर और मेयर का चुनाव सीधे जनता चुनने जा रही है, तो क्या लगता है इस बार का मेयर डिप्टी मेयर कैसा हो, क्या आपका समर्थन कैसा है?
आ, मैं भी इस निगम का हिस्सा रहा हूँ, उप महापौर के पद पर रहा हूँ और महापौर के भी पद पर मैंने कुछ दिन कार्य किए। उस कार्य में मैंने देखा है महापौर का आ, क्या पावर होता है, लेकिन उससे ज़्यादा बढ़कर अभी महापौर का और उप महापौर का शक्ति में इजाफा हुआ है। अभी डायरेक्ट जनता महापौर, उप महापौर और पार्षद को चुनेगी और डायरेक्ट जनता चुनेगी तो महापौर जनता के प्रति डायरेक्ट जवाबदेह होंगे। जो यहाँ भगवा जो आंधी है, आप देखते होंगे, आप देखते होंगे इससे पहले भी इतिहास रहा है। यहाँ के सांसद रविशंकर प्रसाद ही रहे हैं, अभी हैं वर्तमान में। इस क्षेत्र के जो पटना शहर है उसको चारे विधायक भाजपा के हैं। महापौर महोदया भी श्रीमती सीता साहू जी भाजपा के थी और उप महापौर के जो प्रत्याशी हैं रेशमी चंद्रवंशी जी, जो हमारे मित्र अभिषेक चंद्रवंशी जी हैं, जो पटना जिला के अध्यक्ष हैं भारतीय जनता पार्टी के। और मैं जो बोल रहा हूँ तो इस भारतीय जनता पार्टी का मैं प्रदेश के मंत्री हूँ। तो समझिए कि हम लोग का जो संगठन है निश्चित रूप से बहुत अच्छे से लगी हुई है। महापौर के अपने कार्यकाल में श्रीमती सीता साहू जी ने लोगों का इस शहर का विकास किया है। लोगों की जो आकांक्षाएं थी उसको पूर्ण करने का काम किया है। सोचिए, मैं साढ़े तेरह करोड़ का जब आपको जिक्र किया हुआ हूँ और 2002 के जो पाँच लाख का सिर्फ जिक्र किया हूँ, तो समझिए आसमान और ज़मीन का अंतर है। पहले क्या होता था, ट्रैक्टर जाता था और कूड़ा उठा है और गिरते जा रहा है। लेकिन नई नई जो गाड़ियाँ आई, ई रिक्शा चले, सिस्टम डेवलप हुआ, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ कि पटना स्मार्ट सिटी की ओर बढ़ रहा है। और अगर पटना का लगातार विकास को बनाए रखना है कि पटना का महापौर श्रीमती सीता साहू जी और उप महापौर रेशमी चंद्रवंशी जी और इस क्षेत्र के वार्ड के पार्षद श्रीमती उषा देवी जी जब जीतेंगी तो पटना का जो विकास हो रहा है उसमें और आगे तरक्की होगा।
तो ये थे हमारे साथ रूपनारायण मेहता, जो कि बेबाकी से अपनी बातों को रख रहे थे और बता रहे थे कि वार्ड इकसठ को किस तरह से एक छोटे शहर में प्रारूप करने का काम किया है। उन्होंने बताया कि शिक्षा, स्वास्थ्य, चिकित्सा, छोटे से बैंक और तमाम तरह की योजनाओं को हमने वार्ड इकसठ में लाने का काम किया है और वार्ड इकसठ की जनता को देने का काम किया है। अगर इस बार जीत कर जाते तो उन्होंने अपनी प्राथमिकता में बताया कि तालाब का निर्माण करना हमारी पहली प्राथमिकता होगी, साथ ही साथ तमाम योजनाओं को लाकर वार्ड इकसठ को एक विकसित और विकासशील वार्ड बनाने का काम करेंगे। मैं यहाँ पे बता दूं कि वही वार्ड है, पूरे बिहार नगर निगम में अगर चुनाव होते थे तो सबसे ज्यादा वोटों से जीतने का रिकॉर्ड दर्ज किए हुए हैं रूपनारायण मेहता जी। तो अब देखना यह होगा कि जनता का कितना साथ और समर्थन मिलता है। तब तक बने रहें Shaurya Bharat News के साथ। मैं हूं अमित।
Gold jewellery, diamond jewellery, platinum jewellery, silver और स्टोन्स की एक संपूर्ण range. Jagmohan Lal Shivratan Lal jewellers, patnacity Chowk, Patna.